संसद भवन में के इस केंद्रीय कक्ष में Gurudev Rabindra Nath Tagore को मैं नमन करता हूं। आज हम सब देश के अलग-अलग राज्यों से विद्यालय, महाविद्यालय, युवा केंद्र और विभिन्न संस्थाओं से रविंद्रनाथ टैगोर जी के जीवन दर्शन पर चर्चा करने के बाद इस ऐतिहासिक केंद्रीय कक्ष में Gurudev Rabindra Nath जी Tagore को नमन करने भी आए हैं और जो कुछ भी उनके जीवन से हमने सीखा, अनुभव किया, प्रेरणा प्राप्त की, उनके विचारों को भी यहाँ पर हम साझा कर रहे हैं। अलग-अलग राज्यों से, अलग-अलग संस्कृति, अलग-अलग भाषा से आए मेरे नौजवान साथी अपनी-अपनी भाषा के अंदर कवि Gurudev Rabindra Nath Tagore जी के जीवन दर्शन के बारे में, उनका इस देश के अंदर उनके व्यक्तित्व, कर्तृत्व पर जो हमें आज भी प्रेरणा मिलती है, उस पर हम अपने विचार रख रहे हैं। मुझे खुशी है कि भारत का नौजवान, जो हम सबका सपना है, जिस तरीके से गुरुदेव के बारे में विचार रख रहा है, उनके जीवन दर्शन के बारे में बता रहा है, उनके कार्यों, उनकी दर्शन, उनके चिंतन के बारे में चर्चा कर रहा है, ये खुद भी आत्मसात कर रहा है और भारत की नौजवान पीढ़ी को कवि रविंद्रनाथ टैगोर के विचारों को आत्मसात करने की प्रेरणा दे रहा है। कवि रविंद्रनाथ टैगोर जी का जीवन अत्यंत विशाल, विविध और व्यापक था। उन्होंने अपने जीवन के अंदर एक कवि के रूप में, एक गीतकार के रूप में, एक संगीतकार के रूप में, एक चित्रकार के रूप में, भारतीय दार्शनिक के रूप में, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय चिंतन के रूप में, उन सब के विचारों को जिस तरीके से अलग-अलग रविंद्रनाथ जी टैगोर के जीवन का व्यक्तित्व था, विविधतापूर्ण वाला व्यक्तित्व हम सबको एक नई प्रेरणा देता है। उन्होंने जब कविता लिखते थे, गीत लिखते थे, तो उस समय उनकी एक साहित्य कृति की रचना को गीतांजलि, जो उस कालखंड में एशिया देश नहीं पूरे विश्व के लिए एक ऐसा उनका साहित्य था जिससे दुनिया को प्रेरणा मिली। और इसीलिए 1913 में उनको नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ। और हम सब के लिए गर्व है कि एशियाई देश में पहला नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने का अगर गौरव प्राप्त हुआ तो कवि रविंद्रनाथ टैगोर को प्राप्त हुआ। उन्होंने उस समय भी 34 अलग-अलग देशों की यात्रा की। उन देशों के साहित्य, चिंतन, विचार, वहां अपने भारतीय संस्कृति के विचार उन्होंने रखकर भारतीय संस्कृति को देश में पहुंचाने का काम किया। भारत के साहित्य को, भारत के गीत को, भारत की कविताओं को, भारत के चित्रकारियों को उन्होंने दुनिया में पहुंचाने का काम किया। और उस समय उनकी लिखी हुई कविताएं, साहित्य दुनिया में चलती थी और आज भी उनकी कविताएं, साहित्य दुनिया में चलती है। और जिस लॉ कॉलेज में पढ़े वहां पर आज भी रविंद्रनाथ टैगोर जी के नाम से लंदन के इस विश्वविद्यालय में सीरीज चलती है। और कई देश के विश्वविद्यालय हैं वहां पर दुनिया के अंदर भी, जहां रविंद्रनाथ टैगोर जी के नाम से उनके व्याख्यान होते हैं, उनके जीवन दर्शन पर विचार विमर्श होते हैं। और इसीलिए हम सबको उन्होंने जो प्रेरणा दी कि व्यक्ति को केवल किताबी ज्ञान तक सीमित नहीं रहना चाहिए, व्यक्ति को हमेशा किताब, शिक्षा हम सबको नई प्रेरणा देती है, ऊर्जा देती है, व्यक्तित्व का विकास करती है। लेकिन उसके साथ-साथ जीवन के बहुत सारे पहलुओं हैं, उन पर भी हमें समझने और जानने का प्रयास करना चाहिए। और इसीलिए उस समय की परिस्थिति में उन्होंने भारतीय शिक्षा को एक ऐसा चिंतन दिया जो प्रकृति से नज़दीक हो, और इसीलिए उन्होंने एक विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना की। वो विश्वविद्यालय अपना आप में एक अनोखा विश्वविद्यालय आज भी, जो प्रकृति से नज़दीक है, खुले में है, गुरुकुल पद्धति परंपराओं से वहाँ शिक्षा दी जाती है, विविध भाषाओं की शिक्षा दी जाती है, ज्ञान के साथ साथ व्यक्ति के साहित्य, चित्रकार और उसकी बहु प्रतिमा का व्यक्तित्व को निकालने की शिक्षा उस विश्वविद्यालय के पौधे से, उस विश्वविद्यालय के उस शिक्षा के मंदिर से दी जाती है। और इसीलिए आज भी वो विश्वविद्यालय केवल भारत के लिए नहीं, पूरी दुनिया के लिए अध्ययन, अध्यापन, शिक्षण, प्रशिक्षण और रिसर्च का केंद्र है। मैं उन्होंने एक लंबे समय तक पश्चिमी देशों की यात्रा की, ज्ञान विज्ञान भी वहाँ के समझने की कोशिश की, लेकिन उसके साथ साथ जब संपूर्ण देश की यात्रा करने के बाद उनका विचार आया कि भारतीय दर्शन, भारतीय ज्ञान, भारतीय चिंतन, भारतीय आध्यात्मिक, भारतीय विज्ञान, वेद ही दुनिया को दर्शन दे सकते हैं, दुनिया को दिशा दे सकते हैं। और इसीलिए इस विश्वविद्यालय की स्थापना करने का उनका पीछे उद्देश्य था। वो ऐसे कवि साहित्यकार थे, गीतकार थे, केवल भारत में नहीं बांग्लादेश में भी उन सबके राष्ट्रीय गीत के रूप में दो दो देशों के अंदर किसी कवि गीतकार के चलते तो रविंद्रनाथ टैगोर के चलते। और इसीलिए वह हमेशा अन्याय, अत्याचार, अन्याय के खिलाफ लड़ाई पूरी जिंदगी लड़ते रहे। उनका मानना था कि हम एक ऐसी संस्कृति के अंदर हैं जो वसुधैव कुटुंबकम की संस्कृति है, जहां सब मिलकर एक साथ मिलकर विश्व का कल्याण कर सकते हैं। और आज जब जी ट्वेंटी की थीम जिसका भारत नेतृत्व करता है, प्रधानमंत्री जी ने भी वसुधैव कुटुंबकम का विषय दुनिया के सामने रखा है और नारा दिया है कि एक पृथ्वी एक परिवार, हम सब मिलकर सामूहिकता के साथ मिलकर और एक भविष्य के साथ काम करें ताकि आने वाले समय में दुनिया के सब देश आगे बढ़ें। ये चिंतन आज भी भारत दुनिया को देने का काम कर रहा है। और मैं आपसे एक ही बात कहना चाहता हूं कि रविंद्रनाथ टैगोर जी का एक दर्शन जीवन में याद रखें, उनका एक चिंतन जीवन में याद रखें, निरंतर कर्म करना।
निरंतर सकारात्मक सोच से काम करना। इसलिए उन्होंने कहा था कि जीवन के अंदर एक दरवाजा बंद हो जाए तो दूसरा दरवाजा खुला हुआ है, और दूसरा दरवाजा बन जाए तो अपने खुद का दरवाजा खोलो। जिंदगी भर सकारात्मक सोच से काम करो, ऊर्जा से काम करो, जीवंतता से काम करो और अपने लक्ष्य के प्राप्त करने के लिए हमेशा हमारी आंतरिक चेतना ऊर्जा इतनी रहे कि सारे लक्ष्यों को प्राप्त करने की सामर्थ्य और शक्ति हमारे में ही है। इस लक्ष्य के साथ हमें यहाँ केंद्रीय कक्ष के से जाना है, रविंद्रनाथ टैगोर के विचारों को लेकर जाना है। आप जब स्कूल में जाएं, कॉलेज में जाएं, युवाओं के साथ बैठें, गांव में बैठें, तो जो कुछ भी रविंद्रनाथ टैगोर के विचार, जीवन दर्शन आपने समझा है, जो विचार व्यक्त किए हैं, वे समाज के हर युवाओं को जाने की आवश्यकता है। और इसीलिए उन्होंने कहा था कि आनंद जीवन का सपना नहीं हो सकता, जीवन का सपना तो सेवा हो सकता है। और इसीलिए सेवा ही मेरे जीवन का कर्म है, अंतिम व्यक्ति का कल्याण मुझे ही करना है। इस संकल्प के साथ हम यहाँ पर जाएं। मैं देश भर के आए सभी नौजवानों को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं। इस केंद्रीय कक्ष से नई ऊर्जा लेकर आए। ये केंद्रीय कक्ष अपने आप में ऊर्जा देता है। ये आज़ादी का उत्सव मनाने वाला कक्ष है। ये एक ऐतिहासिक पल का कक्ष है जहां बहुत ऐतिहासिक निर्णय हुए और उस ऐतिहासिक निर्णयों से आज देश के अंदर सामाजिक परिवर्तन की एक दिशा बनी है। दुनिया के अंदर भारत नेतृत्व कर रहा है और उस नेतृत्व करने की सामर्थ्य शक्ति भारत के नौजवानों में है, आप में है। हमें इसी सकारात्मक ऊर्जा से यहाँ जाना है और नए भारत के निर्माण में हमारा योगदान देना है। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई।